गुड मॉर्निंग एवरीवन, मैं हूँ T S Meena, TS Academy में आपका स्वागत है। चलो स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन क्या बोल रहा है, पहला क्वेश्चन क्या बोल रहा है कि ए अनुपात बी कितना है, वन बाई टू अनुपात वन बाई थर्ड। इस प्रकार बी अनुपात सी तो वन बाई अनुपात सॉरी वन बाई फाइव अनुपात वन बाई थर्ड, तब ए प्लस बी तथा बी प्लस सी का अनुपात क्या होगा। ठीक है यार, देखो कल ऐसा क्वेश्चन मैंने बताया था कि ए अनुपात बी, ए अनुपात बी ये कितना है one by two upon one by third, B अनुपात सी ये कितना है वन बाई फाइव अनुपात वन बाई थर्ड। मैंने कहा था या तो क्रॉस मल्टीप्लाई कर लो या एलसीएम लेके कर लो, एलसीएम का मल्टीप्लाई कर दो। ठीक, तो क्रॉस मल्टी ये इधर आया और ये इधर आया, तो ए अनुपात बी की वैल्यू क्या होगी तीन थ्री अनुपात टू। इसी प्रकार बी और सी को ऐसे करो, इधर मल्टीप्लाई करो, इसका इधर कर दो, यानी ए बी की value three ratio two, B B C की वैल्यू कितनी है B is ratio three, B is ratio C, अनुपात कितना है थ्री अनुपात पाँच। ठीक ठीक, तो ए बी और ये सी, ठीक, वही प्रोसेस बन गई कल वाली। इसी प्रकार ये लो, ठीक ठीक है, इसका मल्टीप्लाई इधर कर दो, दोनों का मल्टीप्लाई कर दो, इसका मल्टीप्लाई इधर कर दो, या फिर वही प्रोसेस दो को यहाँ लिखो, तीन को यहाँ लिखो, सभी का मल्टीप्लाई कर दो, बिल्कुल वही आंसर आएगा। अनुपात क्या आएगा नाइन अनुपात सिक्स अनुपात टेन। ठीक ठीक है, अब उसका कहना है कि ए प्लस बी और बी प्लस सी का अनुपात क्या, ए प्लस बी ये कितना हो जाएगा, ए प्लस बी ये हो जाएगा ए प्लस बी यानी दोनों की वैल्यू नाइन और छः पंद्रह, अनुपात ये कितना होगा बी और सी सोलह, आपका आंसर आएगा पंद्रह अनुपात सोलह। ठीक है, fifteen is ratio sixteen, option number A. ठीक, आगे चलते हैं अगला क्वेश्चन। क्वेश्चन क्या बोल रहा है, क्वेश्चन बोल रहा है <clears throat> पाँच हज़ार छः सौ को ए बी सी और डी में इस प्रकार विभाजित करते हैं कि ए बी अनुपात ए अनुपात बी इसका मान है वन अनुपात टू, बी अनुपात सी इसका अनुपात है, इसका मान है थ्री अनुपात वन और सी डी का अनुपात है टू Ratio थर्ड। तो कल बताया था मैंने ए अनुपात बी अनुपात सी अनुपात डी। ठीक है, ए बी की वैल्यू क्या है one is ratio two, B C की वैल्यू क्या है three is ratio one, C D का अनुपात क्या है टू इज Ratio थ्री. ठीक, देखो इसको सोल्व करने का तरीका, इस सी को आगे बढ़ाते जाओ, यहाँ भी सी आएगा टू आएगा और यहाँ पे भी टू आएगा, यहाँ क्या एक है तो यहाँ पे भी एक आएगा, थोड़ा किस पीस हो गया है, वन मिनट वन मिनट वन मिनट, यहाँ करते हैं ए अनुपात बी अनुपात सी अनुपात डी। ठीक ठीक है, ए का अनुपात ए अनुपात टू, बी कितना है three is ratio one, C अनुपात थ्री, ठीक। इस टू को यहाँ लिखो, इस टू को यहाँ लिखो और यहाँ पे सी। इसी प्रकार इस टू को भी यहाँ लिखो, इस टू को यहाँ लिखो और ये एक को यहाँ लिखो। सभी का मल्टीप्लाई कर दो, सभी का मल्टीप्लाई कर दो, कितना आएगा सिक्स अनुपात, सभी का मल्टीप्लाई कर दो ट्वेल्व, ये कितना आएगा फोर, ये कितना आएगा सिक्स, ठीक ठीक है। अगर इसको काटना चाहो तो काट लो, दो तिया छः, दो छंग बारह, दो दूना चार, दो तिया छः, ठीक ठीक है। अब देखो क्या बोल रहा है, ए प्लस बी क्या होगा, ये दोनों की वैल्यू कितना आएगी, दोनों की वैल्यू यानी टोटल कित, टोटल अपने ए बी सी डी चारों का अनुपात क्या हो गया तीन छः दो नौ, यानी कुल मिला के इन सभी को कौन रिप्रेजेंट करेगा, इसको करेगा पाँच हज़ार छः सौ। ये कितना हो गया छः ने तीन नौ, नौ दो ग्यारह और तीन चौदह, यानी चौदह किसको रिप्रेजेंट करेगा, क्या चौदह रिप्रेजेंट करेगा छप्पन सौ को, एक किसको करेगा चार सौ को। इसी प्रकार अपने को पूछा उसने ए बी की वैल्यू क्या आएगी नौ, तो ये कितना आ जाएगा थर्टी सिक्स हंड्रेड, ठीक है, यानी छत्तीस सौ को ए बी की वैल्यू पूछा है, सभी की वैल्यू रिप्रेजेंट करने के लिए छप्पन सौ, ठीक ठीक है। आगे देखते हैं अगला क्वेश्चन क्या बोल रहा है। अगला क्वेश्चन बोल रहा है दो बर्तनों में दूध और पानी का अनुपात सेवन is ratio five और सेवन is ratio nine, अगर दोनों बर्तनों में वन is ratio one के अनुपात में मिलाया जाए तो नए मिश्रण में दूध और पानी का अनुपात कितना होगा। देखो सबसे पहले जब Ratio उसने वन is ratio one दिया है तो इसका मतलब कोई नहीं, वन बाय वन कोई मतलब नहीं है, ठीक है। इसी प्रकार अपन क्या करते हैं, एक तरफ दूध रख लेते हैं और एक तरफ पानी रख लेते हैं, ठीक। दो बर्तन हम अलग अलग है, टोटल कितना है इसमें, इसमें दूध की क्वांटिटी कितनी है सेवन, और यह सेवन की क्वांटिटी किसमें है, टोटल कितनी बारह में से, ठीक। फिर दूसरे में दूध की क्वांटिटी कितनी है सेवन, और टोटल कितना है में से सोलह में से, ये अनुपात। इसी प्रकार पानी, पहले वाले बर्तन में पानी की क्वांटिटी कितनी पाँच, और कितने में से है बारह में से, ठीक। वैसे दूसरे वाले में पानी की क्वांटिटी कितनी है नाइन, कितने में से सोलह में से, ठीक। अब दूध और पानी का Ratio आ गया, इसको चार से काट दें चार दिया बारह, इसको चार से काटते हैं चार टाइम, इसको चार से काट दिया तीन टाइम, इसको चार से काट चार, फोर का मल्टीप्लाई इधर आया कितना आया सात चौक अट्ठाईस, तीन का मल्टीप्लाई इधर आया कितना आया सात या इक्कीस। इसी प्रकार चार का मल्टीप्लाई इधर करो बीस और इधर करें सत्ताईस, ठीक। दोनों को जोड़ दो, नीचे ट्वेल्व ट्वेल्व आया, दोनों कट गया, ठीक है। दोनों का Ratio अपन एलसीएम लेके दोनों काट दिया। ये देखो अगर इन दोनों को ऐड करूँ तो ये आएगा फोर्टी नाइन, इसको ऐड किया ये आएगा फोर्टी सेवन, यानी दूध की क्वांटिटी फोर्टी नाइन, पानी की क्वांटिटी फोर्टी सेवन, ठीक है। दोनों को मिलाकर अपन ने क्या, और Ratio क्या था वन is ratio one, ठीक ठीक है। तो आपका Ratio आंसर आएगा ऑप्शन नंबर ए, ठीक ठीक है। आगे देखते हैं अगला क्वेश्चन।
अगला क्वेश्चन बोल रहा है कि 94 को दो भागों में इस प्रकार से विभाजित किया गया कि पहले भाग का पांचवा भाग और दूसरे भाग का आठवां हिस्सा थ्री Ratio फोर के अनुपात में है। पहला हिस्सा क्या है? देखो पहला हिस्सा, इस पहले हिस्से का कितना भाग, पहला हिस्सा का पांचवा भाग और दूसरा हिस्सा इस दूसरे हिस्से का आठवां भाग, यही कहा उसने, दोनों का Ratio दे रखा है थ्री Ratio फोर। ठीक, ठीक है यार, ये ऊपर चला जाएगा, ये नीचे आ जाएगा, तो आठ इंटू पहला भाग अपॉन फाइव इंटू दूसरा भाग बराबर क्या है, थ्री Ratio फोर। ठीक, पाँच इधर आएगा, आठ इधर आएगा, तो ये कितना हो जाएगा पंद्रह और ये हो जाएगा बत्तीस। ठीक, ठीक है, यही है। ठीक, अब उसने कहा यानी पहला भाग मेरा, इधर देखो, पहला भाग और दूसरा भाग कितना आया पंद्रह अपॉन बत्तीस। ठीक, ठीक है, और उसने बोला दोनों भाग किसको रिप्रेजेंट करेगा, दोनों भाग किसको रिप्रेजेंट करेगा, पहला और दूसरा भाग कितना हो गया टोटल, टोटल हो गया आपका, पहला और दूसरा भाग हो गया टोटल पंद्रह प्लस बत्तीस किस कितना हो गया, ये हो गया फोर्टी सेवन। ठीक, यही फोर्टी सेवन रिप्रेजेंट करेगा नाइन्टी फोर को। ये कहा था ना दो भाग, दो भाग का योग कितना, यही है। एक किसको रिप्रेजेंट करेगा, टू को। ठीक है, तो पहला हिस्सा कितना है पंद्रह, यानी एक की वैल्यू दो है तो पंद्रह हिस्सा कितना है, ठीक है, तो पहला हिस्सा कितना हो जाएगा तीस। ठीक, कितना हो जाएगा तीस, यानी आपका आंसर आएगा ऑप्शन नंबर ए। ठीक, ठीक है, आगे देखते हैं। देखो क्या बोल रहा है, ये नौ सौ को एबीसी में इस प्रकार से विभाजित किया गया कि ए के पैसे का वन बाई टू, बी के पैसे का वन बाई थर्ड और सी के पैसे का वन बाई फोर सब बराबर है। यानी ए का वन बाई टू बराबर बी का वन बाई थर्ड बराबर सी का वन बाई फोर, ये सभी मैंने मान लिया के के बराबर है। ठीक, यानी इस ए की वैल्यू किसके बराबर है, टू के के, बी की वैल्यू है थ्री के के और सी के हैं चार के के। ठीक, यानी ए बी सी के तीनों का मान कितना है, यानी कुल मिला के इन सभी का योग चार और तीन दो, यानी नाइन के, ये रिप्रेजेंट करेगा नौ सौ को, तो के बराबर हो जाएगा सौ। ठीक, ठीक है, उसने पूछा ए बी सी की वैल्यू क्या है, तो अपने को यहाँ से मान निकालो, तो ये हो जाएगा ए हो जाएगा दो सौ, बी हो जाएगा तीन सौ और सी हो जाएगा चार सौ। ठीक है, आपका option number C correct answer. ठीक है, आगे देखते हैं।
आगे देखते हैं, सभी पुरुषों और महिलाओं में बांटी गई वेतन का अनुपात सिक्स इज Ratio फाइव है, जबकि पुरुष, एक पुरुष एक महिला का वेतन, यहाँ पे एक है ना, एक पुरुष और एक महिला का वेतन का अनुपात टू is ratio third है। पुरुषों व महिलाओं की संख्या कितनी होगी? देखो पुरुष और महिलाओं में बांटी गई संख्या कि, कितना है, वेतन कितना है, सिक्स इज Ratio फाइव। देखो तो एक पुरुष का कितना है, ये है, एक पुरुष का ये है, टोटल ये है, तो नंबर ऑफ पुरुष आ जाएंगे, ठीक है। तो number of, number of male, ठीक है, और नंबर ऑफ फीमेल, ठीक, ठीक है। टोटल कितना है, छः, टोटल कितना है, छः, और एक पुरुष कितना है, ये लो, तो नंबर ऑफ पुरुष कितने हैं, थ्री, ठीक। इसी प्रकार नंबर ऑफ फीमेल कितना है, टोटल कितना है पैसा, फाइव, और इसमें एक लेडीज़ कितना है, ये लो, तो टोटल कितना आ जाएगा, फाइव इज Ratio थर्ड, ठीक, ठीक है। अब उसका कहना है कि पुर-, एक पुर-, पुरुष और महिलाओं की संख्या का अनुपात, तो पुरुष की संख्या कितनी है, ये तो है मेल और ये है फीमेल, इसका Ratio निकालना पड़ेगा फाइव इज Ratio थ्री, तो इसका Ratio आएगा, इधर मल्टीप्लाई कर दो और ये, तो number of, number of male कितना है नाइन और नंबर ऑफ फीमेल कितना है फाइव, आपका ऑप्शन नंबर सी करेक्ट आएगा, ठीक है, ठीक। अगला क्वेश्चन क्या है, अगला क्वेश्चन ये है, ये बोल रहा है कि एक व्यक्ति ने अपनी जायदाद को इस प्रकार से विभाजित किया कि उसके पुत्र और पत्नी तथा उसकी पत्नी और पुत्री को प्राप्त जायदाद का अनुपात थ्री Ratio वन है। यदि उसकी पुत्री को उसके पुत्र में से दस हज़ार कम मिले तो कुल जायदाद कीमत कितनी होगी? ठीक है, देखो सबसे पहले तो क्या है, उसका सन है, सन और उसकी वाइफ, ठीक, और उसकी पत्नी और उसकी डाटर, ये इसकी डाटर, ठीक है। उसने पूछा सन और वाइफ का अनुपात कितना है, थ्री इज Ratio वन, ठीक। अब वो बोल रहा है कि उसकी पत्नी यानी वाइफ और उसकी डाटर, उसका Ratio कितना है, थ्री इज Ratio वन, दोनों का यही है। या तो आप इसका करो, एक को इधर लिख दो, या फिर ऐसा करो इसका मल्टीप्लाई इसमें कर दो, इसका इसमें कर दो ना, इसका इसमें कर दो, तो भी निकल जाएगा, ठीक, ठीक है। तो अपन क्या करते हैं, या तो फिर एक का मल्टीप्लाई इधर करो, तीन का मल्टीप्लाई इधर करो, उधर भी उससे भी आ जाएगा, ठीक है, ठीक हो। तो इसका Ratio क्या निकलेगा, तीन का मल्टीप्लाई इधर किया, फिर इन दोनों का मल्टीप्लाई किया तीन, फिर इन दोनों का किया तो वन, कितना आ गया, तीनों का Ratio कितना आ गया, सन नाइन है, वाइफ थ्री है और डाटर की वैल्यू वन है, सॉरी ये है, ठीक है, कितना है ये, ठीक ठीक है। अब क्या कहना उसका? उसका कहना है यदि उसकी पुत्री को उसके पुत्र से, उसकी इस डॉटर को इस सन से कितना मिला, कम मिला, दस हज़ार कम मिला, यानी ये आठ, सॉरी, इस पुत्र से इतना कम मिला, और यही किसको रिप्रेजेंट करेगा, थाउजेंड को, टेन थाउजेंड को, ठीक है। आठ की वैल्यू किसके बराबर है, दस हज़ार के। आठ की वैल्यू किसके बराबर, दस हज़ार के। एक की वैल्यू किसके बराबर हो जाएगी, आठ एक आठ दो बचा, आठ दो सोलह, आठों पाँच चालीस, बारह सौ पचास के, ठीक। तो वो उसका कहना है कुल जायदाद कितनी है, कुल कितनी है, नाइन और थ्री कितना हो गया, ट्वेल्व एक थ्री कितना हो जाएगा, थर्टीन। तो तेरह की वैल्यू किसके बराबर हो जाएगी, बारह सौ पचास इंटू तेरह, ठीक। सोलह कर लो, ज़ीरो ये कितना है, फाइव और इस सिक्स रेशो तेरह दून छब्बीस और छः बत्तीस, तीन तेरह छः सोलह, कितना आ गया, सोलह हज़ार दो सौ पचास, ठीक। टोटल जायदाद कितनी है फैमिली के पास, सोलह हज़ार दो सौ पचास, ठीक है, ठीक। तो अपन क्लास यहीं ऑफ करते हैं। आप चैनल को लाइक करो, चैनल शेयर करो, चैनल सब्सक्राइब करो, ठीक है। थैंक यू, कल तक के लिए।